नमस्कार बच्चों, आप सभी को नारायणा लाइव क्लासेस में स्वागत है। आज का हमारा अमेजिंग असाइनमेंट भारत के बच्चे, भारत के बच्चे पाठ से यहाँ पर हमें एक छोटा सा अभ्यास दिया हुआ है बेटा, देखेंगे क्या है। रेडी है? चलो आ जाइए। रेखा खींचकर समानार्थक शब्दों को मिलाओ। क्या पूछे बेटा? रेखा खींचकर समानार्थक शब्दों को मिलाओ, यानी हम समानार्थक शब्दों को पहचानना। देखिए इधर कुछ शब्द दिए हुए हैं, इधर समानार्थक शब्द है, उचित समानार्थक से हम जोड़ना है। देखेंगे तूफान, राह, साहस, अभिलाषा, काम इस तरफ है, और इधर हिम्मत, हौसला, कार्य, कर्म, इच्छा, चाह, आंधी, झंझा, मार्ग, रास्ता। थोड़ा पढ़ने के बाद थोड़े से समझ में आया ना बेटा? हाँ देखेंगे, अब करेंगे। तूफान, तूफान, आंधी, तूफान बताते हैं ना, हाँ उसको कहते हैं तूफान। देखिए कहाँ पर है, या झंझा जो शब्द है अगर से हमें समझ में नहीं आया, लेकिन आंधी, हाँ इसके साथ हम जोड़ सकते। तो तूफान का अर्थ है आंधी, ठीक है। तूफान को आंधी और झंझे से जोड़ दिए, ठीक है बेटा। राह, राह, राह का मतलब क्या है? मार्ग, है ना। हम जाते सो जो राह, बाट ऐसे कहते हैं। तो यहाँ पर देखिए रास्ता, हाँ दूसरा शब्द क्या है? रास्ता और मार्ग, इनको हम राह से जोड़ना है। देखिए बेटा, राह, मार्ग और रास्ता हो गया। देखिए साहस, हाँ हम साहस के बच्चे पढ़े हैं ना, हाँ साहस, साहस का मतलब क्या होता है? हमें हिम्मत रहना, है ना। हिम्मत है आप में? हाँ देखिए यहाँ पर हिम्मत कहाँ है? हाँ हिम्मत और हौसला दोनों भी किसके? साहस के समानार्थक शब्द है। जोड़ेंगे, वेरी गुड। अब यहाँ बचा है दो शब्द, अभिलाषा। अभिलाषा, आपकी अभिलाषा क्या है हम पूछते हैं, मैं ये बनना चाहूँगा, ये बनना चाहूँगा, ऐसा बताते हैं ना। हाँ इसका मतलब क्या है? चाह, चाह या इच्छा, इच्छा होता है अभिलाषा के समानार्थी। और अंत में बचा है, बहुत आसान है बेटा, ये जो कार्य कर्म दिए हुए हैं संस्कृत शब्द है, उसका हमारा हिंदी शब्द क्या है? काम। काम का समानार्थी कार्य और कर्म। ठीक है बेटा, इस प्रकार से हम अन्य शब्दों के समानार्थक शब्दों को भी हम जान सकते हैं। समझ में आया बेटा? धन्यवाद बच्चों।